नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel historical of Rajasthan xyz में स्वागत है। आज की वीडियो दोस्तों अपनी rajasthan gk से संबंधित होने वाली। rajasthan gk में दोस्तों जितने भी पिछले एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए उन क्वेश्चनों के बारे में अपन लगातार इस श्रृंखला में चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। तो आज की श्रृंखला का एपिसोड नंबर होने वाला दोस्तों 149 नंबर का एपिसोड होने वाला है। और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे reetmains, CET, LDC, agriculture supervisor, अगर आपका ये टॉपिक आता है दोस्तों अपना हिस्ट्री से संबंधित जो राजवंश है, अपना जयपुर का जो राजवंश होने वाला कच्छवाह राजवंश है, तो ये वीडियो आपके लिए जरूर बेनिफिशियल होने वाले है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना कौन सा आज का टॉपिक है दोस्तों, आमेर या जयपुर का जो कच्छवाह वंश है उससे संबंधित आज का वीडियो होने वाला है, जिसमें अपन कितने क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे, 25 क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे। लगभग ये 15 मिनट की वीडियो होने वाले है, ठीक है। वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा होने वाला है। तो दोस्तों आज का अपना सबसे पहला क्वेश्चन है, मानसिंह को बिहार का सूबेदार किस वर्ष नियुक्त किया गया? तो मानसिंह को यहाँ पे जो बिहार का सूबेदार दोस्तों किस वर्ष नियुक्त किया गया अकबर के द्वारा, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, बिहार का सूबेदार कब नियुक्त किया गया, 1587 से लेकर 1594 के बीच में ये मतलब कि बिहार का सूबेदार रहता है, ठीक है। 1594 के बीच में ये बिहार का सूबेदार रहता है, 1587 से लेकर 1594 तक, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो 1585 में यहाँ पे कहाँ कहाँ का सूबेदार बनाया जाता है दोस्तों, ये काबुल के मतलब कि सूबेदार बनाए जाते हैं, ठीक है। 1585 के अंदर कहाँ पे काबुल के सूबेदार बनाए जाते हैं। और 1589 की बात करें तो यहाँ पे इनका राज्य अभिषेक हुआ दोस्तों, कहाँ पे हुआ, बिहार की जो राजधानी है दोस्तों पटना के अंदर, जहाँ पे मानसिंह का यहाँ पे राज्य अभिषेक हुआ, ठीक है। और उसके बाद उन्नीस सौ नब्बे, पंद्रह सौ नब्बे के अंतर्गत यहाँ पे इनका जो राज्य, राज्य अभिषेक हुआ दोस्तों कहाँ पे हुआ, अपने आमेर के अंतर्गत हुआ, ठीक है। यहाँ पे जो सबसे पहले यहाँ पे मानसिंह का जो राज्याभिषेक हुआ कहाँ पे हुआ, वो पटना के अंतर्गत हुआ, बिहार के अंतर्गत 1589 के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद एक साल बाद यहाँ पे अपने आमेर आते ही है, आमेर आने के बाद इनका विधिवत रूप से वापस राज्याभिषेक किया जाता है, ठीक है। अगला है, जहांगीर ने बादशाह बनने के बाद किस राजपूत शासक के मतलब कि मनसब में कमी की, तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो जहांगीर ने बादशाह, बादशाह बनने के बाद कौन से राजपूत शासक का मनसब कब कर दिया, तो ये राजा मानसिंह है, ठीक है। राजा मानसिंह का यहाँ पे मनसब कब कर दिया जाता है, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही जहांगीर यहाँ पे बादशाह बनता है, ठीक है, तो यहाँ पे जो मानसिंह है इसका मनसब मनसब कितना था यहाँ पे अकबर के समय, तो 7000 मनसबदारी थी दोस्तों, ठीक है। 7000 मनसबदारी और सात सवा सात मतलब कि 6000 इनको सवार दिए गए, ठीक है। 6000 सवा और 7000 मनसब ये अकबर के द्वारा दिया जाता था। लेकिन जैसे ही यहाँ पे जहांगीर मतलब कि शासक बनता है ये मनसब में कमी कर देता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अकबर द्वारा मानसिंह को निम्नलिखित में से कौन से मुगल प्रांतों के अंतर्गत सूबेदार बनाया गया? तो यहाँ पे सूबेदार का क्या मतलब होता है, राज्यपाल, ठीक है। सूबेदार का क्या मतलब होता है, राज्यपाल। तो अकबर ने यहाँ पे मानसिंह को यहाँ पे कहाँ कहाँ पे मुगलों के प्रांतों का सूबेदार बनाया गया, तो यहाँ पे काबुल का सबसे पहले बनाया। तो काबुल का कब से बनाया दोस्तों, 1585 से लेकर 1587 के बीच में यहाँ पे मतलब कि काबुल का यहाँ पे इनको बनाया गया, ठीक है। उसके बाद बिहार की बात करें तो यहाँ पे बिहार में इनको मतलब कि सूबेदार कब बनाया गया, तो 1587 से लेकर 1594 के बीच में इनको मतलब कि यहाँ पे बिहार का सूबेदार बनाया जाता है, ठीक है। और इसके बाद बंगाल की बात करें तो ये बिहार बंगाल के सूबेदार भी बनते हैं दोस्तों, ठीक है। बंगाल की सूबेदारी कब से की दोस्तों, तो 1594 से लेकर पंद्रह सौ चौरानवे से लेकर दोस्तों कब से मतलब कि ये रहता है पंद्रह सौ चौरानवे, यहाँ पे मतलब कि एक नहीं है, पंद्रह सौ चौरानवे से लेकर लास्ट तक ये जब तक इनकी मृत्यु हो जाती है तब तक ये बंगाल के यहाँ पे सूबेदार रहता है, ठीक है। तो पहला, दूसरा और तीसरा ऑप्शन अपना सही होने वाला, पहला, दूसरा, तीसरा केवल अपने ए ऑप्शन में है। तो यहाँ पे गुजरात की यहाँ पे सूबेदारी नहीं की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बेस यहाँ पे जो गुजरात है दोस्तों, गुजरात के अंतर्गत एक बार विजय जरूर प्राप्त करता है, लेकिन यहाँ पे इसको सूबेदार नहीं बनाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से मतलब कि राज राजपूत मनसबदार को अकबर ने फर्जंद पुत्र की उपाधि दी। तो यहाँ पे दोस्तों ऐसा कौन सा राजपूत है जिसको मतलब कि अकबर ने कौन से पुत्र की, कौन से पुत्र की उपाधि दी दोस्तों? फर्जंद पुत्र की, ठीक है। फर्जंद का मतलब क्या होता है? पुत्र, ठीक है। पुत्र की उपाधि देने वाले कौन दोस्तों? तो यहाँ पे मतलब कि किसको दी? ये मानसिंह को उपाधि दी दोस्तों, ठीक है। मानसिंह को उपाधि फर्जंद की देने वाले कौन थे? अकबर है। अकबर। अगला क्वेश्चन देखिए, मुगल बादशाह शाहजहाँ और औरंगजेब के शासनकाल में निरंतर जो मुगल दरबार में कार्य करने वाले जयपुर के शासक का क्या नाम हो जाएगा? तो यहाँ पे एक तो मतलब कि शाहजहाँ का नाम आया, एक औरंगजेब का नाम आया, ठीक है। तो इसके समय यहाँ पे मतलब कि रहने वाला कौन हो जाएगा? तो इसकी बात करें तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाराजा मानसिंह है, ठीक है। यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे गलत ऑप्शन दे रखा, सॉरी। यहाँ पे एक बार यहाँ पे राजा मान, मिर्जा राजा जयसिंह होने वाला है, ठीक है। मिर्जा राजा जयसिंह का जो समय रहता है दोस्तों, इसका समय कब से रहता है? तो ये अपना बनता है सोलह सौ इक्कीस के अंतर्गत राजा बनता है, ठीक है। और ये रहता कब तक था? तो इसका मतलब कि शासनकाल रहता है सोलह सौ सड़सठ तक, ठीक है। सोलह सौ सड़सठ तक इनका शासनकाल रहता है। तो यहाँ पे इनका शासनकाल के बीच में कौन कौन आते हैं? तो सबसे पहले आता है यहाँ पे जहांगीर है, ठीक है। जहांगीर के बाद में कौन आता है? शाहजहाँ। शाहजहाँ के बाद में कौन आता है दोस्तों? औरंगजेब है, ठीक है। तो ये औरंगजेब, शाहजहाँ और मतलब कि जहांगीर के बीच में कार्य करने वाला कौन हो जाएगा? तो ये अपना मिर्जा राजा जय सिंह है, ठीक है। इनको मिर्जा की उपाधि दोस्तों किसने दी? मिर्जा राजा जय सिंह को। तो शाहजहाँ के द्वारा ये उपाधि दी गई दोस्तों, ठीक है। ये उपाधि कब दी? तो सोलह सौ अड़तीस के लगभग, सोलह सौ अड़तीस या सैंतीस के बीच में इनको मतलब कि शाहजहाँ ने मिर्जा राजा को उपाधि दी दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, महाराजा मानसिंह की मृत्यु कहाँ पे हुई दोस्तों? तो महाराजा मानसिंह की बात की जा रही है, ठीक है। महाराजा मानसिंह की मृत्यु कहाँ पे हुई? एलिचपुर के अंतर्गत दोस्तों, महाराष्ट्र के अंतर्गत इनकी मृत्यु हुई दोस्तों, ठीक है। तो मृत्यु कब हुई इनकी बात करते हैं यहाँ पे, मृत्यु की बात करें तो यहाँ पे सोलह सौ चौदह के बीच में इनकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों, ठीक है। सोलह सौ चौदह के अंतर्गत महाराजा मानसिंह की मृत्यु हुई महाराष्ट्र, महाराष्ट्र एलिचपुर के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अकबर के सर्वोच्च मनसब सात हजारी किस राजपूत शासक को दिया गया? तो यहाँ पे मतलब कि अकबर ने सर्वोच्च मनसबदारी सात हजारी जो मनसबदारी थी दोस्तों राजपूत के कौन से शासक को दिया गया? तो ये अपना हो जाएगा महाराजा मानसिंह, ठीक है। महाराजा मानसिंह को यहाँ पे सात हज़ार मनसबदारी, सात हज़ार मनसबदारी और मतलब कि छः हज़ार सवार दिए गए दोस्तों, ठीक है। वो कौन सा एकमात्र शासक है दोस्तों? ये राजपूतों के अंतर्गत राजा मानसिंह है, ठीक है। राजा मानसिंह को यहाँ पे मतलब कि सात हज़ार मनसबदारी दी गई दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस सन में अकबर ने मानसिंह को सात हज़ार सात हज़ार तो जात और मतलब कि छः हज़ार सवार दिए दोस्तों? तो ये अपना राइट आंसर हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा? तो ये सोलह सौ पाँच के अंतर्गत, ठीक है, सोलह सौ पाँच के अंतर्गत इनका जब मतलब अकबर मरने वाला था उस समय इनका मतलब कि जो मानसिंह था उसका सात हज़ार मनसब कर दिया और छः हज़ार इनको सवार दे दी थी दोस्तों, ठीक है। अगला है, अकबर के संरक्षण में मानसिंह द्वारा मतलब कि अपना प्रथम सैन्य अभियान किसके विरुद्ध चलाया गया? तो यहाँ पे जो मानसिंह का जो प्रथम सैन्य अभियान था दोस्तों अकबर के समय, तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? मानसिंह का प्रथम सैन्य अभियान कौन सा था? तो ये सर्जन सिंह हाड़ा जो कि कहाँ से संबंधित है? अपने रणथंभौर से संबंधित होने वाले, ठीक है। सर्जन सिंह हाड़ा कहाँ से संबंधित होने वाले हैं? ये अपने रणथंभौर से संबंधित होने वाले, जहाँ पे मतलब कि इन्होंने प्रथम एक अभियान चलाया था दोस्तों, ठीक है। अगला है, सत्रह सौ तिरालीस में सवाई जयसिंह की मृत्यु के बाद जयपुर की गद्दी पे कौन आसीन होता है? तो यहाँ पे जो सवाई जयसिंह की बात की जाती है, ठीक है, सवाई जयसिंह का शासनकाल कब से कब तक रहता है? तो सवाई जयसिंह का मतलब शासनकाल रहता है अपना सत्रह सौ से लेकर सत्रह सौ तैंतालीस के बीच में, ठीक है, सत्रह सौ तैंतालीस के बीच में। तो यहाँ पे शासनकाल किसका रहता है दोस्तों? सवाई जयसिंह का, ठीक है। तो ये जैसे ही मरते हैं दोस्तों, इनके बाद यहाँ पे मतलब कि शासक बनने वाले कौन हो जाएगा? सवाई ईश्वरी सिंह है, ठीक है। ईश्वरी सिंह का यहाँ पे शासनकाल कब से रहता है दोस्तों? सत्रह सौ तैंतालीस से लेकर सत्रह सौ अड़तालीस के बीच में इनका शासनकाल रहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जयपुर के शासक सवाई जयसिंह द्वितीय, जयसिंह द्वितीय का मतलब क्या हो जाएगा? सवाई जयसिंह, ठीक है। सवाई जयसिंह का मतलब कि यहाँ पे सवाई की उपाधि देने वाले कौन थे दोस्तों? तो सवाई की उपाधि देने वाले कौन हो जाएंगे? औरंगजेब है, ठीक है। औरंगजेब यहाँ पे मतलब कि जो जयसिंह था, इन जयसिंह द्वितीय, उसको मतलब कि सवाई की उपाधि दी औरंगजेब के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य जो किस मुगल सम्राट ने सवाई जयसिंह को यहाँ पे राज राजेश्वर की उपाधि दी? तो यहाँ पे जो कौन सा एक मुगल सम्राट था जिसने मतलब कि सवाई जयसिंह को कौन सी उपाधि दी? राज राजेश्वर की, ठीक है। सवाई की उपाधि देने वाला तो कौन हो जाएगा? औरंगजेब है। और राज राजेश्वर की जो उपाधि देने वाला कौन हो जाएगा? तो राज राजेश्वर की जो उपाधि देने वाला हो जाएगा दोस्तों मोहम्मद शाह, ठीक है। मोहम्मद शाह ने यहाँ पे सवाई सवाई जयसिंह द्वितीय है, इनको मतलब कि एक राज राजेश्वर की उपाधि दी दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, शाहजहाँ और सूजा के शाहजहाँ द्वारा सूजा के शाह सूजा के बीच में विरोध सेना भेजी गई दोस्तों। ये सेना का मतलब कि निम्नलिखित में से किस शासक ने नेतृत्व किया? तो इसकी बात करें तो यहाँ पे शाहजहाँ के द्वारा यहाँ पे शाह सुजा के बीच में भी विरोध यहाँ पे एक सेना भेजी गई, मुगल सेना, इसका नेतृत्व करने वाला कौन सा शासक हो जाएगा? तो इसकी बात करें तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये मिर्जा राजा जयसिंह है, ठीक है। मिर्जा राजा जयसिंह के यहाँ पे नेतृत्व में ये सेना भेजी गई, ठीक है। मिर्जा राजा जयसिंह की बात करें तो ये मतलब कि एक सबसे लंबे तक यहाँ पे शासनकाल रहने वाला दोस्तों मिर्जा राजा जयसिंह का लगभग कितने साल तक इन्होंने शासन किया? छियालीस साल तक इन्होंने शासन किया, ठीक है, छियालीस साल तक। और ये दोस्तों मतलब कि एक अपना पुरंदर की संधि करने वाले भी कौन हो जाएगा? मिर्जा राजा जयसिंह है, ठीक है। पुरंदर की संधि किस किस के बीच में हुई? ये अपने शिवाजी और शिवाजी और मतलब कि मिर्जा राजा जयसिंह के बीच में पुरंदर की संधि हुई, वो कब हुई दोस्तों? ग्यारह जून उन्नीस सौ पंद्रह, सोलह सौ पैंसठ के अंतर्गत, ठीक है। कौन सी तारीख है दोस्तों? ग्यारह जून ग्यारह जून सोलह सौ पैंसठ के बीच में ये अपनी संधि हुई। किस किस के बीच में हुई? तो ये अपने एक तो मिर्जा राजा, एक मतलब कि अपने शिवाजी के बीच में पुरंदर की संधि हुई दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे मिर्जा की उपाधि देने वाले कौन हो जाएगी? इसको मिर्जा की उपाधि किसने दी? तो मिर्जा की बात करें शाहजहाँ ने यहाँ पे उपाधि दी, वो कब दी? सोलह सौ अड़तीस के बीच में यहाँ पे उपाधि दी। और इनके एक राज, राज दरबारी थे दोस्तों, राज दरबारी का क्या नाम दोस्तों? बिहारी, ठीक है। बिहारी यहाँ का इनका राज दरबारी था मिर्जा राजा जयसिंह के समय। और इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी? तो बिहारी सतसई पुस्तक लिखी दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जयपुर का कौन सा शासक तीन मुगल बादशाह जहांगीर, शाहजहाँ और औरंगजेब की सेवा में रहा दोस्तों? तो ये कौन हो जाएगा? तो इसके बारे में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ दोस्तों, मिर्जा राजा जयसिंह है, ठीक है। इन्होंने मतलब कि एक तो जहांगीर, शाहजहाँ और औरंगजेब के बीच में शासनकाल यहाँ पे तीनों को सेवा देने वाले थे दोस्तों, ठीक है। और इनकी जयसिंह की बात करें, जयसिंह सवाई जयसिंह की बात करें तो ये मतलब कि यहाँ अपने मुगलों के साथ जो मुगल थे दोस्तों, सात मुगलों का मुगल सम्राट थे, उनको सेवा देने वाले कौन थे? तो ये अपने सवाई जयसिंह थे। और तीन तीनों को सेवा देने वाले कौन थे? मिर्जा राजा जयसिंह, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, वह कौन सा शासक था जिसने तीन मुगल बादशाहों का काल देखा था दोस्तों? तो वो हो जाएगा अपना मिर्जा राजा जयसिंह, ठीक है। ये सवाई जयसिंह की बात करें तो ये सात मुगलों का शासनकाल देखने वाला था और मिर्जा राजा जयसिंह ने तीन मुगलों का शासनकाल देखा था दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजा जयसिंह को मिर्जा की उपाधि किसने दी? तो ये शाहजहाँ ने दी। कब दी? सोलह सौ अड़तीस के बीच में यहाँ पे कंदार का जो अभियान था, कंदार अभियान के दौरान यहाँ पे जयसिंह को यहाँ पे मिर्जा की उपाधि देने वाले कौन थे? शाहजहाँ, ठीक है, सोलह सौ अड़तीस के अंदर। अगला क्वेश्चन है, सम्राट अकबर ने सत्रह सात हज़ार मनसब व फर्जंद की उपाधि किसके दी? तो यहाँ पे अकबर के द्वारा यहाँ पे सात हज़ार मनसब और फर्जंद की उपाधि देने किसको दी? तो ये मानसिंह को दी दोस्तों, ठीक है। मानसिंह को सोलह सौ पाँच के अंतर्गत उपाधि दी दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कोकिल देव ने आमेर को कछवा वंश राजवंश की कब बनाया? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोकिल देव की बात की जा रही है, ठीक है। कोकिल देव ने जो आमेर पे अपना राज किया दोस्तों वो कब किया? तो आमेर के अंतर्गत बारह सौ सात के अंतर्गत कोकिल देव के द्वारा कछवाहा वंश की स्थापना की, ठीक है। तो यहाँ पे जो कछवाहा वंश की स्थापना करने वाले कौन हो जाएगा? वैसे तो दुल्हे राय है, दुल्हे राय दुल्हे राय ने यहाँ पे मतलब कि कछवाहा वंश की स्थापना की, लेकिन ये मतलब कि आमेर के अंतर्गत यहाँ पे राजधानी बनाने वाला कौन हो जाएगा? कोकिल देव, ठीक है। आमेर को राजधानी बनाने वाला कौन हो जाएगा? कोकिल देव। कब बनाई? पंद्रह बारह सौ सात के अंतर्गत, ठीक है। दुल्हे राय की बात करें तो इन्होंने मतलब कि बड़ गुजरों को हराकर दौसा को राजधानी बनाया था, ठीक है। बड़ गुजरों को हरा के दौसा को राजधानी बनाया, जो कि प्रथम राजधानी कछवाहा वंशों की कौन है दोस्तों? दौसा होने वाली, ठीक है। और दूसरी राजधानी कौन हो जाएगी? दूसरी राजधानी जमुआ रामगढ़ को दूसरी राजधानी बनाया दुल्हे राय ने। उसके बाद तीसरी राजधानी कौन थी दोस्तों? आमेर तीसरी इनकी राजधानी थी। तो तीसरी राजधानी कौन बनाई? तो कोकिल देव ने दोस्तों यहाँ पे तीसरी राजधानी बनाई, ठीक है। और चौथी राजधानी कौन सी दोस्तों? जयपुर इनकी चौथी राजधानी, जो कि जो चौथी जो राजधानी जयपुर, उसको राजधानी बनाने वाले कौन हो जाएगा? सवाई जयसिंह है, ठीक है। सवाई जयसिंह ने यहाँ पे चौथी राजधानी जयपुर को बनाया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कच्छवाह राजवंश के संस्थापक कौन कहलाते हैं? तो जो कच्छवाह राजवंश है दोस्तों इसके संस्थापक कौन कहलाते हैं? दूल्हे राय, ठीक है। दूल्हे राय ने यहाँ पे मतलब कि जो बड़ गुजरे दोस्तों यहाँ पे दौसा के, उनको हरा के यहाँ पे दौसा को राजधानी बनाया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो जमुआ रामगढ़ के आसपास है जहाँ पे मीणों को हरा कर यहाँ पे इन्होंने दूल्हे राय ने दूसरी राजधानी बनाया, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे तीसरी जो राजधानी बनाने वाले कौन थे? कोकिल देव, जिन्होंने आमेर को राजधानी बनाया बारह सौ सात के अंतर्गत, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे जयपुर को राजधानी बनाने वाले कौन हो जाएंगे? जयसिंह होने वाले, ठीक है, सवाई जयसिंह। अगला है कोकिल देव निम्न में से किस राजवंश से संबंधित है? दोस्तों इसके बारे में ऑलरेडी अपन चर्चा कर चुके हैं दोस्तों, कछवा वंश के संबंधित है। और यहाँ पे आमेर को राजधानी बनाने वाले बारह सौ सात के अंतर्गत कौन थे? ये कोकिल देव था दोस्तों, ठीक है। अगला है निम्न में से कौन सा, कौन से कछवाहा शासक ने मीणाओं को हट, हटाकर यहाँ पे आमेर पे अपनी राजधानी बनाया? तो यहाँ पे कौन हो जाएगा? कोकिल देव है। कोकिल देव ने दोस्तों आमेर को बारह सौ सात के अंतर्गत अपनी राजधानी बनाया दोस्तों, बारह सौ सात के अंतर्गत, ठीक है। तो किसको हटाकर बनाया? मीणाओं को हटाकर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हुरडा सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया? तो हुरडा सम्मेलन की बात करें तो यहाँ पे कब आयोजित किया गया? ये मतलब कि सोलह सत्रह जुलाई, सोलह सत्रह जुलाई पंद्रह सौ चौंतीस को मतलब कि ये हुरडा सम्मेलन आयोजित किया गया दोस्तों। हुरडा नामक स्थान कहाँ पे पड़ता है? भीलवाड़ा के अंतर्गत पड़ता है। ये सम्मेलन कहाँ पे किया गया? तो हुरडा के अंतर्गत किया गया। कब किया गया? सोलह सत्रह जुलाई को, ठीक है। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो अध्यक्ष की बात करें तो मेवाड़ के जगत सिंह द्वितीय, यहाँ पे मेवाड़ के जगत सिंह ने मतलब कि यहाँ पे अध्यक्षता की दोस्तों, ठीक है। और इनकी बात करें तो ये आयोजन करने वाला कौन था दोस्तों? तो यहाँ पे सवाई जय सिंह और मेवाड़ के कौन थे दोस्तों? मेवाड़ के अपने हो जाएंगे जगत सिंह, ठीक है। जगत सिंह और जय सिंह ने यहाँ पे मतलब कि ये हुरडा सम्मेलन का आयोजन किया। कारण क्या था दोस्तों? ये मराठों के विरुद्ध यहाँ पे मतलब कि एक संगठन बनाया गया, ठीक है। लेकिन ये संगठन सफल नहीं हो पाया क्योंकि अपने जो राजा महाराजा थे वो अपने निजी स्वार्थ के लिए इस, इस समय जो सम्मेलन था इसको सफल नहीं कर पाए, ठीक है। तो वही क्वेश्चन है दोस्तों। तो हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? तो हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता करने वाले कौन हो जाएगा? अपने मेवाड़ के जगत सिंह द्वितीय होने वाले, ठीक है। तो ये सम्मेलन का आयोजन करने वाले दोस्तों दोनों ने मिलकर किया था, जगत सिंह और सवाई जय सिंह ने किया था, दोनों ने मिलकर किया था। लेकिन यहाँ पे अध्यक्ष किसको बनाया गया? जगत सिंह द्वितीय को बनाया गया, ठीक है। लेकिन ये सफल नहीं हो पाया। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय मौसम विभाग की वेधशाला राजस्थान में कहाँ पे स्थित है? तो भारतीय जो मौसम विभाग है इसकी जो वेधशाला दोस्तों ये कहाँ पे हो जाएगी? तो इसकी बात करें तो जयपुर में हो जाएगी, ठीक है। जयपुर वेधशाला का मतलब, मतलब क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे जंतर मंत्र होने वाला है, ठीक है। जंतर मंत्र यहाँ पे जयपुर के अंतर्गत है, जो कि अपने यहाँ पे एक सूर्य सूर्य घड़ी भी यहाँ पे सबसे बड़ी जो सौर यंत्र ये दोस्तों कहाँ पे होने वाला, ये अपने जयपुर के अंतर्गत होने वाला है, ठीक है। तो ये दोस्तों ये वेधशाला किसके द्वारा स्थापित की गई? तो वेधशाला सवाई जयसिंह के द्वारा स्थापित की गई। और जयपुर के अलावा भी दोस्तों इसने मतलब कि कहाँ कहाँ पे, एक तो दिल्ली के अंतर्गत, एक बनारस के अंतर्गत, एक मथुरा के अंतर्गत, एक उज्जैन के अंतर्गत, लगभग टोटल इन्होंने पांच वेधशाला स्थापित की गई, ठीक है। सबसे पहले कौन सी थी? दिल्ली। दिल्ली के अंतर्गत इन्होंने सबसे पहले वेधशाला स्थापित की गई। उसके बाद दोस्तों कहाँ पे की? उज्जैन के अंतर्गत, ठीक है। उज्जैन के बाद कहाँ पे दोस्तों? उज्जैन के बाद हो जाएगी अपने बनारस, उसके बाद मथुरा, मथुरा के बाद अपना जयपुर होने वाला है, ठीक है। तो ये पांच मतलब कि वेधशाला बनाई, किसने बनाई? सवाई जयसिंह ने बनाई। और इसकी बात करें दोस्तों सवाई जयसिंह की, तो ये यहाँ पे वर्तमान में दिल्ली वाली है जो ये तो बंद पड़ी हुई है।
और ये अपनी जयपुर वाली जो वेधशाला जिसको अपन जंतर मंतर के नाम से जानते हैं, इसको 2010 के अंतर्गत एक किसके अंतर्गत शामिल कर लिया दोस्तों, विश्व हेरिटेज सूची के अंतर्गत शामिल कर लिया दोस्तों, ठीक है। विश्व हेरिटेज सूची में इसको मतलब कि जंतर मंतर को कब शामिल किया गया, 2010 के अंतर्गत, जुलाई 2010 में। अगला क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर को जयपुर नरेश द्वारा वेधशाला का निर्माण करवाया दोस्तों? यहाँ पे अपना मतलब कि कौन से नहीं करवाया दोस्तों, नहीं पूछा यहाँ पे। तो यहाँ पे ऐसा कौन सा शहर है जहाँ पे जयपुर नरेश वेद के द्वारा वेधशाला का निर्माण नहीं करवाया गया? तो यहाँ पे एक तो पहला ऑप्शन दिल्ली सही हो जाएगा, उसके बाद वाराणसी की बात करें दोस्तों ये भी अपना सही है, उज्जैन में भी किया लेकिन उदयपुर में नहीं किया दोस्तों, ठीक है। तो वाराणसी, दिल्ली, उज्जैन, उसके बाद मथुरा और मथुरा के बाद जयपुर होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे चार जगहों पे यहाँ पे जयपुर के नरेश सवाई जयसिंह के द्वारा यहाँ पे वेधशाला का निर्माण किया गया। और जयपुर की जो वेधशाला है इसको दो हज़ार जुलाई दो हज़ार दस के अंतर्गत विश्व हेरिटेज सूची के अंतर्गत शामिल कर लिया दोस्तों। तो ये थी दोस्तों छोटी सी वीडियो, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आमेर से संबंधित अपना एक और वीडियो आने वाला जिसके अंदर अपने कितने क्वेश्चन के बारे में चर्चा करेंगे, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन के बारे में चर्चा करेंगे और लास्ट आमेर का वीडियो होने वाला है, ठीक है।
ओके।